हेलो एब्रीवन वेलकम टूर ओन यूटीब चैनल दाव मैथवाज़िशन शो फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि मानू के डिफरेंट कोर्सेज में जो सर्टिफिकेट आप लोगों को अपलोड करना है काउंसलिंग से पहले वो किस तरह करना है क्या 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 डॉकुमेंट आप लोगों को अपलोड करना है और डॉकुमेंट अपलोड करने का सही तरीका क्या है तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले आप लोग गूगल खुरोम ब्राउजर ओपन कर लेंगे और उसके बाद आप डिस्क टॉप साइट पर इसको चेंज कर देंगे ठीक है अब सर्च बार में जाके हम लोग लिखेंगे मनुमानु.edu.in और फिर सर्च पर क्लिक कर देंगे अब साइट खुलेगा जब थोड़ा वक्त लगता है साइट खुलने में खुलने दिजिए थोड़ा नेट भी सुलो है थोड़ा वक्त लगता है खुलने में जी खुल चुका है यह कुरोना प्रोटोकॉल को फॉलो करने के लिए कोशी गाइडलाइन आता है वाउप अप मैसेज तो इसको हम लोग हटा देते हैं अब इस तरह से आपके सामने खुलके आजाएगा हो यहाइगे दूसरा दूसरा वालगा खोक्री अंब अब करेंगे और आप इसमें दो ओप्षेन दिख़ रहे हैं लॉग इन और रेजिस्टर दो अप्शन आ रहा है एक लॉग इन का दूसरा रेजिस्टर का तो हम लोग इन पर क्लिक करेंगे तो अब आपके सामने यह विंडो खुल के आएगा तो इसमें लॉग इन में आप लोग अपना रेश्टेशन नमबर डालेंगे और यहां पासव नमबर जो आपने दिया है मोबाइल नमबर वो यह सारा चीज आ जाएगा तो इसमें जो है आप लोग इसको देख लेंगे और यहां आते हैं हम लोग लेफ्ट साइड में जो यह टैब है इस पर क्लिक करेंगे ठीक है और उसके बाद यहां बहुत सारा आप्शन आपको दिख रहा होगा रेड़ वाला रेड़ फॉन्ट में लिखा हुआ है न्यू न्यू करके तो इसमें जो है हम लोग क्लिक करेंगे अप्लोड डोकुमेंट पर अप्लोड डोकुमेंट पर क्लिक करने के बाद यह आ जाता है अप्लिकेशन नंबर कोर्स नेम रिमार्क्स और एक्शन करना क्या है तो अप्लोड डोकुमेंट करना है तो हम लोग इस पर आप क्लिक करते हैं अप्लोड डोकुमेंट पर अब आप लोगों को सामने दिखेगा कौन-कौन सा डॉकुमेंट्स अफलोड करना है तो अलग-अलग कोर्सेज में थोड़ा सा डिफ्रेंस हो जाता है लेकिन जैसे यह इंजिनियरिंग का है तो इसमें पहला नमबर तो उर्दू है जा आपने लेंग्वेज या मीडियम या मदर्सा में पढ़ा है 10th level पे 12th level पे graduate level पे या उसके equivalent level पे तो उसका एक certificate आप लोगों को अपलोड करना है यह सभी बच्चों के लिए और 10th का certificate भी यह जितना भी ET-based course हुआ है उसमें मांग रहा है 10th का certificate जो कि आप लोग मांक्षीट अपलोड कर सकते हैं उसके बाद हैं आपका selection OVC में हुआ है या आपने OVC के थ्रूँ apply किया था तो आप लोगों को OVC certificate upload करना होगा उसके बाद transfer certificate जो कि आपने जिस school में यह college में last पढ़ा है वहां से transfer certificate आपनों को मिलेगा वह upload करना है उसके बाद migration certificate वह भी आपने last study जिस school में किया है वहां से आप करना है उसके बाद bonafide certificate वह भी आपनों को last यहां school में पढ़े हैं भी school college जहां भी वहां से मिलेगा यह bonafide के जगा character certificate भी आप यहां डाल सकते हैं ठीक है उसके बाद क्या करना है सारा upload करके show successfully submitted documents and exist इस पर click कर देना हो जाएगा तो हम लोग शुरू करते हैं कि सबसे पहले हम लोग टेंथ का जो है हमने उर्दू एजा लेंग्विज या मीडियम या मदरसा में पढ़ा है उसका certificate upload कर देते हैं चूज फाइल पर क्लिक करेंगे ठीक है और यहां फाइल्स पर क्लिक करते हैं इस पर क्लिक करके आते हैं यहां मैंने एक अलग से फाइल बना लिया था कि इसमें रखना है तो डॉकुमेंट सर्टिफिकेट मैंने यहां इसमें रखा है तो डिप्लोमा सर्टिफिकेट पर क्लिक करके इस फाइल के अंदर मैं यहां देख रहा हूं तो इसमें मैं result upload करूंगा और जेनरली बच्चे result ही upload करते हैं तो यह मैंने result पर थोड़ा नहीं बल्कि थोड़ा जाद है वक्त लग गया कोई बात नहीं यहां देखिए एक पॉप-प मैसेज आए गया हम लोग ओके पर क्लिक कर देंगे यह हो गया अब अपलोड होने के बाद आप लोगों को यहां दिखेगा डोकुमेंट का प्रिव्यू ठीक है और यहां ऑप्शन आगा एक चेंज का यानि आप चेंज भी कर सकते हैं अगर गलती से कोई और डोकुमेंट आपने अपलोड कर दिया तो यहां चेंज पर क्लिक करके इसको चेंज कर सकते हैं और इस सर्टिफिकेट जो दिख रहा है उस पर क्लिक करके आप सर्टिफिकेट को देख सकते हैं यह मैंने क्लिक के और मैं देख सकता हूं ठीक है चलिए वापस आते हैं अब हम दोगों को क्लास 10 का सर्टिफि होगा थोड़ा वक्त लगता हैए कि अपलोड हो ड़ा है आप लोग जो है थुदा इंतिजार के जिए गया ऐसा नहीं कि घबडा के इस विंडो को बंदकर दीजेगा हुआ प्रवेट कर लिजेगा तो यह upload हो जाएगा यह uploaded successfully का मैसे लिखता है सक्सेस्फुली upload हो गया है अब यहां फिर से देखें जिस तरह से इसमें option आ गया था प्रिव्यू और चेंज का तो यहां भी एक option आगे यह प्रिव्यू और चेंज का अगर इसमें भी कोई गलती से certificate अपलोड हो जाता है यहां चेंज पर क्लिक करके उसी तरह से फिर से अपलोड कर सकते हैं मैं फिर से एक पर देख लेता हूं प्रिव्यू में कि सही हमने अपलोड किया हाँ सही अपलोड किया ठीक है अब ओबी सी certificate अपलोड करना है यह भी required information है तो इसको मैं अपलोड कर लेता हूं कि अब अब अपलोड पर क्लिक करते हैं इसमें भी थोड़ा वक्त लगे गया थोड़ा नहीं ज्यादे वक्त लग गया अब नेट सुलू है काफी शायद इस वह जिससे ज्यादा टाइम लगड़ा है कि खिर कोई बाइत नहीं आप लोग थोड़ा वेट कर लिजिएगा तो हो जाएगा जी डोकुमेंट अप्लोड इट सक्सेस्फुली यह हो गया अप्लोड ठीक है अप्लोड रोड़ने के बाद अपने आप यह रिफ्रेश हो जाता है रिफ्रेश होगा यहां लिख देगा चेंज का अप्चन है यहां फाइल का प्रिव्यू तो उस फाइल पे क्लिक करके है तो इसको भी छोड़ देते हैं अगर आपके पस होगा तो अप्लोड कर देजेगा अब топ irrelevant कर्देजेगा यह सारा करने के बाद यह यह कूंश करने करने के बाद और पहर prov me जो है आप लोग 31 अक्टूबर से पहले समिट करेंगे ठीक है अब मैं यहां शो सक्सेस्फुली सब्मिटेड डॉकुमेंट अन एक्जिस्ट पर किलिक करूंगा यह कह रहा है कि यह बात आप लोग नोट कर लिजिए याद रखिए कि आपका सारा डॉकुमेंट फेरिफाई ह करेंगे टाइम में हम ओके पर किलिक करेंगे ठीक है और इस तरह से यह आ जाएगा यह आप्शन यहां रिखिए आपनों को लिख दिया ओनलाइन अप्लिकेशन फॉर्म 2021-2022 अग सक्सेस्फुली अप्लोडेड डॉकुमेंट्स यह उर्दू सर्टिफिकेट टेंथ सर्टि अब ही भी आप जाके चैंज कर सकते हैं अभी भी यानी सक्सेसफुली आप लोग समीट करने का बाद भी चैंज कर सकते हैं ठीक है तो इस तरह से आप लोग अपना document upload कर दीजेगा और document upload करने में आप ध्यान दिजेगा कि कोई गलत'd document upload करने में कोई भी confusion हो तो आप लोग comment करके पूछ सकते और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन दबा दें ताकि आपको मानू एडमिशन 2021 से रिलेटेड सारा इंफोर्मेशन मिलता रहे